तो जी हाँ फ्रेंड, अब आपको ई श्रम कार्ड में भी E-KYC करनी होगी, तभी आपको पैसा मिलेगा। और जिन लोगों को पैसा मिल रहा था अभी पिछले महीने से मिलना बंद हो चुका है, उसकी वजह है कि E-KYC, जैसे कि पीएम किसान सम्मान निधि में भी आपको E-KYC करनी हो रही थी, उसी तरीके से आपको इसमें करनी है। और मैं आपको बताता हूँ कैसे हम E-KYC को कंप्लीट करेंगे। वीडियो आपको पूरा देखना होगा, सही से देखना होगा। अच्छा, अब जिन लोगों को, कई लोग ऐसे भी हैं ई श्रम कार्ड के जिन लोगों को पैसा नहीं मिल रहा है, तो वो एलिजिबल की जो है कैटेगरी में आता है। अगर आप उसके एलिजिबल हो, पूरी शर्तें अगर आप मतलब जो जो उसमें मांगते हैं अगर वो चीज़ें हैं तभी आपको पैसा मिलेगा, अगर अन्यथा आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो आप फिर भी अगर जिन लोगों को नहीं मिल रहा है E-KYC कंप्लीट कीजिएगा, हो सकता है आपको भी पैसा मिलना शुरू हो जाए। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे इस E-KYC को कंप्लीट करना है। आप अपने मोबाइल में जाइएगा और मोबाइल में आपको गूगल में पहुंचना है और डेस्कटॉप साइज में कर लीजिएगा। तो जैसा मैं बताता जा रहा हूँ आपको सेम उसी तरीके से पूरा फॉलो करना है। तो यहाँ पर आते हैं हम गूगल में और गूगल में आप हम सर्च करेंगे ई श्रम। ई श्रम हम जैसे ही सर्च करेंगे तो हम आ जाते हैं यहाँ पर। यहाँ पर आपको जो सबसे फर्स्ट वाली वेबसाइट है ऊपर आपको इस पर क्लिक करना है, तो आप आ जाओगे इसके होम पेज पर। अब हम देखेंगे, देखिए बगल में एक आपको ऑप्शन नजर आ रहा है रजिस्टर्ड के नीचे अपडेट का ऑप्शन लिखा दिख रहा है, तो हम अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए एक और पेज ओपन होता है, जहाँ पर ऊपर डैशबोर्ड की तरफ आपको दिखेगा ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाला जो ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो ऊपर देखिए तीन लाइनें दिख रहे होंगे, उन पर आप क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको ये ऑप्शन नजर आ जाएगा। वहां पर आपको ऊपर अपडेट प्रोफाइल का जो ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो आप आ जाते हो इस पेज पर, जहां पर आपको यहां पर अपना जो मोबाइल नंबर है जो कि आधार कार्ड से लिंक है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। और ये जो कैप्चर कोड है ये पूरे वर्ड कैपिटल में ही आपको भरने हैं और उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देते हैं। सेंड ओटीपी पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो जो मोबाइल पर ओटीपी आती है वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल के फिर सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करोगे अब आपको आता है आपके आधार कार्ड नंबर डालने के लिए। तो यहाँ पर तीन बॉक्स है, इन्हीं में आपको आधार कार्ड नंबर डाल देना है अपना पूरा। और उसके बाद आपको तीन ऑप्शन नजर आएंगे नीचे, देखिए फिंगरप्रिंट और अराइस और ओटीपी का। तो आपको ओटीपी वाला जो ऑप्शन है उसको चूज़ करना है और ये जो कैप्चर कोड है ये आपको बगल में डाल के सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है। तो अब आपकी E-KYC के लिए यहाँ पर फिर एक ओटीपी जाएगा जो कि आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उस पर। वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल के वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे अब आता है मेन पॉइंट। यहाँ पर क्या आता है, देखिए यहाँ पर अंदर की तरफ हम खुल जाता है हमारी जो प्रोफाइल है। उसके बाद यहाँ पर अपडेट E-KYC इंफॉर्मेशन नीचे लिखा आपको दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन से हम E-KYC कंप्लीट करेंगे। E-KYC कंप्लीट कैसे करेंगे चलिए आपको पूरी प्रोसेस बताते हैं। उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, यानी कि छः ऑप्शन आपके पास आ जाते हैं, जिनमें से आपको सभी को E-KYC कंप्लीट करनी होगी। कैसे?
देखिए, हम अपडेट पर क्लिक करते हैं, दो ऑप्शन नज़र आते हैं, एक तो अपडेट प्रोफाइल का, एक डाउनलोड का। तो हम अपडेट प्रोफाइल पर हमें क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए छः ऑप्शन नज़र आ जाते हैं आपको, जिनमें आपको हर एक ऑप्शन पर क्लिक करके इसको अपडेट करना होगा। कैसे मैं आपको बताता हूँ। जैसे यहाँ पर पर्सनल इन्फॉर्मेशन है सबसे पहले, तो हम पर्सनल इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करेंगे, जो ऊपर सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करते हैं। उसके बाद ऊपर आपको यस या नो पूछा जाएगा, तो आपको यस पर क्लिक करना है। यस पर क्लिक करोगे तो आपकी प्रोफाइल यहाँ पर ओपन हो जाती है, यानी कि आपकी डिटेल्स जो जो भरी हुई है वो यहाँ पर आ जाती है। आप चाहें तो यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं, जैसे मान लो कोई गलत चीज़ भर गई है तो आप यहाँ से उसको सुधार भी सकते हैं। अगर कुछ गलत नहीं है, सब कुछ करेक्ट है, तो आपको कुछ नहीं करना है, एक बार इसको अपडेट मार देना है। इनके अपडेट पर आपको क्लिक कर देना है, तो आपकी जो फर्स्ट प्रोफाइल है वो अपडेट हो चुकी होती है। और उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आता है, तो कंटिन्यू कर देना है, तो आपका पहला पेज जो है वो सबमिट हो चुका है। उसी तरीके से एड्रेस आपको अपडेट करना है, एजुकेशन अपडेट करनी है, उसी तरीके से ये सारे ऑप्शन है, बैंक डिटेल्स वगैरह, ये सभी आपको जहाँ जहाँ अपडेट पूछे वहाँ पर आपको अपडेट कर देना है। उससे आपकी जो प्रोफाइल है, जो ई श्रम कार्ड है, वो अपडेट हो चुका होगा। और अपडेट होने के बाद आप इसको जो है कुछ दिन का वेट करिएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको लॉग आउट जरूर कर देना है ये अपडेट करने के बाद। तो आपकी जो अपडेट E-KYC की प्रक्रिया वो सक्सेसफुली पूरी हो चुकी है। आपको बस सिर्फ इतना ही करना है। उसके बाद अगर आपको पैसा जो पिछले महीने से अगर आपका रुका हुआ है तो आपको अगले महीने ये प्रक्रिया के द्वारा जो पैसा है वो आपको मिल जाएगा। और मैंने भी ये जो है चीज़ अभी भी करी है, क्योंकि मेरा पिछले महीने का मेरा जो पैसा है वो नहीं आ पाया था। और जैसा कि आपको पाँच सौ रुपये प्रति महीने मेरे को बराबर मिला है, चार किस्तें मेरे को मिल चुकी हैं, लेकिन ये किस्त इसी वजह से रह गई थी। तो हमारे चैनल पर ऐसे ही जो नॉलेजेबल वीडियो है वो मिलते रहते हैं, और आपको तुरंत अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। नीचे जो रेड कलर का बटन है और बगल में घंटी आएगी, उस पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा, ताकि हमारे वीडियो आपको तुरंत ही मिल सके।